Good morning student, today the next topic that means what happened during earthquake. Means कि जब अर्थक्वेक होता है तब क्या होता है, ठीक है बेटा। तो ये क्या बोलते हैं कि according to the geological theory the crust is made of number of separate slabs, ठीक है बेटा। इन जो, जो हमारा क्रस्ट होता है वो नंबर ऑफ सेपरेट स्लैब्स से बना होता है, ठीक है। स्लैब्स का मतलब ये कह सकते हो बेटा जोन्स। सबसे पहले देखो ये एक जोन है, फिर ये एक है, फिर ये एक है, ठीक बेटा। मतलब क्या कह सकते हो कि ये नंबर ऑफ प्लेट से बने होते हैं, एक प्लेट के ऊपर दूसरा प्लेट, ठीक है बेटा। इसके एग्जांपल के लिए आप ऐसे कह सकते हो जैसे आप मान लो रसोई में हो, चलो सिंपल के लिए सिंपली आप एक प्लेट ही ले लो, ठीक है। प्लेट, अब प्लेट छोड़ो, बुक्स ले लो, बुक्स के ऊपर बुक्स, बुक्स के ऊपर बुक्स, अगर आप रखी जाओ तो ऐ-, ऐ-, ऐसे ही जो हमारा क्रस्ट होता है बेटा ऐसे ही बना होता है, एक के ऊपर एक प्लेट्स रखे हुए हैं, ठीक है। और इन प्लेट्स को बोलते हैं टेक्टोनिक प्लेट्स, ठीक है बेटा। This rock plate float over a molten magma below. ये जो प्लेट्स होते हैं, जो सबसे नीचे वाला प्लेट्स होता है वो क्या करता है बेटा, मैग्मा। मैग्मा पता है ना बेटा, जब वो जो स्टोन्स होते हैं, ठीक है, जब वो पिघल जाते हैं तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, लिक्विड में। और वो लिक्विड क्या होता है बेटा, उसे क्या बोलते हैं, मैग्मा, ठीक है। This rocks plate float over a magma below. As the plate move, the collide move apart और स्लाइड ओवर वन अनदर, ठीक है बेटा। देखो जैसे जैसे ये प्लेट, मैंने क्या बोला कि ये प्लेट मूव करते हैं, ठीक है, और समटाइम क्या होता है, ये मूव करते करते एक दूसरे से टकराते हैं, ठीक है। जब ये मूव करते हैं तो एक प्लेट दूसरे से टकराता है और समटाइम एक के ऊपर दूसरा चढ़ भी जाता है, ठीक है, ठीक है बेटा। जैसे जैसे प्लेट मूव करते हैं वो टकराते हैं, मूव करते हैं एक दूसरे के ऊपर, समटाइम एक प्लेट दूसरे प्लेट के ऊपर भी आ जाता है। और ये कोलिजन और मूवमेंट करके क्या होता है बेटा, वाइब्रेशन बनता है, ठीक है बेटा। जब भी ऐसा होता है कि प्लेट टकराते हैं एक के ऊपर दूसरा आ जाता है तो क्या क्रिएट होता है बेटा, वाइब्रेशन क्रिएट करता है, ठीक है। और वाइब्रेशन, इस वाइब्रेशन को बोलते हैं शॉक वेव्स, ठीक है बेटा। Vibration which send shock waves, और इसे बोलते हैं बेटा सिस्मिक वेव्स, ठीक है, इन ऑल डायरेक्शन। याद रखना जब भी ये प्लेट टकराएँगे तो ये वेव सेंड करते हैं और ये पूरे सभी डायरेक्शन में वेव सेंड करते हैं, और उसी वेव्स को हम क्या करते हैं, अर्थक्वेक, ठीक है। जब भी ये प्लेट टकराएँगे एक दूसरे से तो ये एक वेव्स क्रिएट करेंगे, उस वेव को बोलेंगे हम एक, एक वही वेव बचा होता है जिससे हमें फील होता है कि अर्थ, अ, मतलब शेक कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, when this shock waves reach the surface they are felt as earthquake, ठीक है। This, uh, thus earthquake along the plate boundaries when the plate move against each other and break underground at the hypocenter, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बोला था ना कि जो प्लेट्स होते हैं वो अंडरग्राउंड मूव करते हैं और समटाइम वो एक दूसरे से कोलाइड करते हैं, एक के ऊपर दूसरा आ जाता है, ठीक है। जिससे क्या होता है, वेव क्रिएट होता है, और वेव क्रिएट होने के बाद फिर वो हम, वो, वो देखो वो फिर सबसे ऊपर की तरफ आता है, यहाँ बाउंड्री पर आता है, और हमें क्या फील होता है, एक तरह का वाइब्रेशन फील होता है, ठीक है।
ठीक है बेटा, नेक्स्ट क्या है, wave separate from the epicentre. ठीक है, वेव कहाँ सेपरेट होना शुरू होता है, एपिसेंटर। अब एपिसेंटर क्या होता है, वो पॉइंट होता है जहाँ पे क्या होता है, the, the point which is one the surface above the hypocentre और फोकस। ठीक है बेटा, हाइपोसेंटर और फोकस के ऊपर होता है बेटा कौन, एपिसेंटर। ठीक है, ठीक है, और याद रखना बच्चों, इनमें से वन वन नंबर के कितने सारे क्वेश्चंस आ सकते हैं कि एपिसेंटर क्या होता है, ठीक है, हाइपोसेंटर क्या होता है। एक नेक्स्ट है crack, crack that occur between the plates are called faults. ठीक है बेटा, ये क्रैक्स होते हैं, इन्हें बोलते हैं क्रैक्स। और ये देखो क्रैक्स कैसे होता है, जैसे कि जब काफ़ी ज़्यादा मतलब काफ़ी ज़्यादा पावरफुल क्या कहते हैं अर्थक्वेक आता है ना, तो ये क्या होता है, इनमें क्रैक्स आए थे। ये देखो क्रैक्स आ गए ना, और अच्छे से देखो बेटा, ये रे क्रैक्स। ठीक है, ये तो चलो नॉर्मल क्रैक्स है, बट सैन फ्रांसिस्को है बेटा जहाँ पे परमानेंट क्रैक्स है, सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया, उसमें काफ़ी बड़े बड़े क्रैक्स आए पड़े हैं ये अर्थक्वेक करके। Most earthquake occur along the fault और fracture zone at the plate boundary. ठीक है, फॉल्ट को बोलते हैं बेटा क्रैक बोल लो, फॉल्ट बोलो। ठीक है, some earthquake also take place within the interior of plate. ठीक है, कुछ अर्थक्वेक क्या होता है इंटीरियर, एक तो कुछ अर्थक्वेक कहाँ होता है बेटा, इंटीरियर ऑफ प्लेट पे भी होता है। देखा, tectonic force, volcanic eruption, rock burst, ठीक है बेटा, in the mines, nuclear bomb explosion etcetera may be also create waves. ठीक है बेटा, ये देखो, अब जरूरी नहीं होता है कि हर बारी जो अर्थक्वेक आए वो नेचुरली आए। समटाइम क्या होता है, हाँ वैसे तो वेल्केनिक एरप्शन जो होगा वो भी एक नेचुरल है, बट जो रॉक ब्रस्ट, हाँ हम क्या करते हैं बच्चों, जब माइनिंग होती है ना, जहाँ से हम पत्थर निकालते हैं वहाँ पे हम क्या करते हैं, बम डालते हैं और पत्थर तोड़ते हैं। या तो आपने आ, सुना है ना न्यूक्लियर बम, जब न्यूक्लियर बम की भी टेस्टिंग होती है जहाँ पे ना, वहाँ पे भी काफ़ी तेज़ क्या होता है, शॉक वेव क्रिएट होता है। ड्यू टू क्यों, क्योंकि जब न्यूक्लियर बम फटता है तो काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेशन वो क्रिएट करता है, जिससे हमें क्या शॉक सा आता है और वाइब्रेशन शुरू हो जाती है अर्थ में। ठीक है, may also create tremors, but earthquake cause by the shattering release of pent of tectonic force cause the most. But बेटा जो मेनली जो अर्थक्वेक आता है वो, वो किस करके आता है, टेक्टोनिक प्लेट्स के हिलने से या अपना पोजीशन चेंज करने से। और याद रखना, the point from where the vibration of earthquake begin, वो पॉइंट जहाँ से वाइब्रेशन ऑफ अर्थक्वेक स्टार्ट होता है, इस पॉइंट क्या बोलते हैं हम, फोकस। क्या बोलते हैं, फोकस। ठीक है, इन पॉइंट, इन लाइंस को बेटा अंडरलाइन कर लिया करो, वन नंबर या टू नंबर में क्वेश्चन आ सकता है, डिफाइन फोकस एक्सेट्रा। ठीक है, the point on the earth surface that lie directly above the focus, जो अब जो फोकस के डायरेक्टली ऊपर लाई करता है, ठीक है बेटा, नीचे फोकस और फोकस के ऊपर जो पॉइंट लाई करता है उसे बोलते हैं एपिसेंटर। क्या बोलते हैं? Epicentre. The vibration reach this point first before the spreading out over the surface. सबसे पहले वाइब्रेशन इस पॉइंट पर रीच करता है सरफेस पे जाने से पहले। The intensity, intensity का मतलब होता है बेटा कितना पावरफुल वो वेव्स जो आ रहे हैं या अर्थक्वेक जो आ रहा है कितना पावरफुल है। The intensity of the tremors is at maximum near the epicentre. याद रखना, देखो एपिसेंटर पे देखो बेटा फोकस वो पॉइंट होता है जहाँ अर्थक्वेक स्टार्ट होता है, ठीक है। एपिसेंटर पे जो पावर होता है अर्थक्वेक का यानी वो वेव्स का, वो काफी ज्यादा होता है, ठीक है। And decrease with the distance from epicentre, ठीक है बेटा। और एपिसेंटर से हम जितना दूर जाएँगे इस वेव्स की जो पावर होगी वो कम होती जाएगी। Okay, thus it is epicentre that usually suffer the most destruction. इस, इसलिए बेटा याद रखना एपी, एपिसेंटर वो एरिया होता है जहां पे सबसे ज्यादा नुकसान होता है, सबसे ज्यादा चीजें टूटते हैं, सबसे ज्यादा डेथ होती है, ठीक है। Magnitude of an earthquake. The magnitude और the magnitude of an earthquake is a measure by seismograph, ठीक है। Magnitude मतलब कितना पावरफुल अर्थक्वेक का अर्थक्वेक था, कितना तेज अर्थक्वेक था, उसको हम सिस्मोग्राफ एक मशीन होती है उससे मेजर करते हैं। मैंने आपको पीछे दिखाया था ना पेपर पे ऐसे ऐसे जो रोटेट करता था, ठीक है। The most common scale जिससे हम मेजर करते हैं magnitude ऑफ अर्थक्वेक, इसे बोलते हैं रिक्टर स्केल, ठीक है। इसे कौन से स्केल बोलते हैं जिसे magnitude अर्थक्वेक देखते हैं उसे बोलते हैं रिक्टर स्केल। जो पीछे दिखाया था ना मैंने आपको, ये वाला बेटा, ये वाला दिखाया था ना कल, मैंने आपको बताया भी था कैसे काम करता है। इसे बोलते हैं सिस्मोग्राफ और Richter scale. Each each number on the Richter scale represent the earthquake ten times as strong as one next lower magnitude, ठीक है बेटा। हर नंबर जो रिक्टर स्केल्स पे होता है वो, वो हमें शो करता है कि कितना पावरफुल अर्थक्वेक आया था, ठीक है। इसका मतलब क्या है बेटा टेन टाइम्स का, कि देखो एग्जाम्पल के लिए अगर अर्थक्वेक का magnitude फाइव है तो वो दस टाइम स्ट्रॉन्गर है magnitude फोर से, ठीक है। अगर वो सिक्स है तो वो टेन टाइम स्ट्रॉन्गर है magnitude फाइव से, ठीक है। In other word the scale scale is logo scalar logarithmic. An earthquake of two to four on the Richter scale is considered as weak. बेटा इसे वीक भी लिख सकते हो आप या माइनर लिख लो, दोनों आंसर सेम होता है, ठीक है। टू टू फोर magnitude वाला normally does not create much damage. याद रखना ये जो वीक या माइनर जो ये टू टू फोर स्केल वाला अर्थक्वेक होता है ये ज़्यादा मतलब कि प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता, ज़्यादा हमारी चीज़ों को ख़राब नहीं करता, ज़्यादा डैमेज नहीं करता। एंड अर्थक्वेक अगर चार से सिक्स, चार से छः वाला है उसे हम मॉडरेट, मॉडरेट मतलब कि ना ज़्यादा पावरफुल ना ज़्यादा कमज़ोर बोलते हैं, ठीक है। एंड अर्थक्वेक अगर बेटा वो सेवन सेवन को क्रॉस कर जाए, सेवन एट को क्रॉस कर जाए तो उस वाले को हम बोलते हैं बेटा काफ़ी पावरफुल अर्थक्वेक बोलते हैं और वो बेटा पूरे के पूरे सिटी को डिस्ट्रॉय कर सकता है अगर सेवन के ऊपर आ जाए अर्थक्वेक ठीक है? अब देखो, जामनगर में आया था बेटा वहाँ पे अर्थक्वेक आया था 6.9 on the Richter scale causing heavy damage to the city. Jamnagar में जब अर्थक्वेक आया था बेटा, ये तो पूरा का पूरा क्या हुआ था, बड़े बड़े जो घर थे पुराने वो सभी टूट गए, काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। ये देख लो पिक्स, इस इतना पावरफुल अर्थक्वेक आने से क्या होता है, ये रोड सेपरेट हो गए, बीचों बीच गड्ढा हो गया रोड के, ठीक है। नेक्स्ट है consequences ऑफ अर्थक्वेक। अर्थक्वेक आने से क्या होता है? There are huge loss of life property if the magnitude of more than six. याद रखना बेटा, अगर magnitude छः से ज़्यादा हो तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है हमारे लाइफ को, हमारे प्रॉपर्टीज़ को, ठीक है, हमारे आसपास के एनवायरनमेंट को, ठीक है। Man made structure such as building, railway track etcetera सब क्या हो जाता है बेटा, डैमेज हो जाता है, टूट जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, people can get trapped in the collapse building और under the rubble that the collapse into the street. देखो बेटा, जो लोग अर्थक्वेक, अब मान लो अर्थक्वेक रात के टाइम है और हम बिल्डिंग में सोए हुए हैं तो अर्थक्वेक पावरफुल आएगा बेटा, तो इतना मतलब क्या होता है, बिल्डिंग कोलैप्स होकर गिर जाता है और जो लोग उसके अंदर रह जाते हैं वो वहीं पे उनकी डेथ हो जाती है ड्यू टू सफोकेशन, क्योंकि बिल्डिंग अगर आपके ऊपर या किसी के ऊपर गिर जाए तो बचने का चांसेस बेटा काफ़ी कम होता है। This is the type of damage that lead to be worst casualties, ठीक है। Fire often break out the following earthquake. They can cause the flammable materials being thrown into the cooking or fire, heating fire or the broken gas pipeline. देखो बेटा, आजकल जो पाइपलाइन है वो हम, हम क्या कर रहे हैं, पाइपलाइन को ज़मीन के अंदर बिछा रहे हैं, बट जब पावरफुल अर्थक्वेक आता है उससे क्या होता है, पाइपलाइन डैमेज होता है, गैस लीक होना शुरू हो जाता है और समटाइम उसमें आग भी लग जाती है। और even sparkling from the electric shock circuit, ground water pipes भी क्या होता है, अर्थक्वेक करके टूट जाता है। कम्युनिकेशन सिस्टम के जो लाइन्स होते हैं वो भी अर्थक्वेक करके टूट जाता है, ठीक है बेटा। और आपने देखा होगा जब भी अर्थक्वेक आता है उस, आ, उसके बाद देखो, आप देखने को आपको मिलेगा, जब भी थोड़ा पावरफुल अर्थक्वेक आएगा आपके इंटरनेट की स्पीड काफ़ी कम हो जाएगी। कुछ दिनों के लिए ऐसा प्रॉब्लम आया था। इससे पीछे इसके रीजन क्या होता है बेटा, जो हमारे इंटरनेट के केबल्स है ना, वो, वो कहाँ बिछी हुई, समुद्रों के अंदर बिछी हुई है, पूरे समुद्र के अंदर होते होते केबल जाती है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, जब अर्थक्वेक आती है तो क्या आते हैं बेटा, साइक्लोन्स भी आ जाता है, या पानी के जो टाइड्स होते हैं, मतलब पानी की स्पीड काफ़ी तेज़ होती है, जिससे क्या करते हैं वो अंडरग्राउंड वायर्स को डैमेज करना शुरू कर देता है, ठीक है।
डैम्स डैम्स जो बने होते हैं बेटा उनमें क्रैक्स आते हैं। Lower course of river swell flood topping, मतलब क्या होता है, क्रैक्स आते हैं। कुछ डैम्स क्या होते हैं बेटा टूट भी जाते हैं, जिनसे क्या होता है उनके आसपास जो बिल्डिंग्स होते हैं या घर होते हैं या तो जो खेत होते हैं बेटा उनमें क्या आता है, बाढ़ आ जाता है, ठीक है। जो बिल्डिंग बन रहे होते हैं नए वो बेटा क्या हो जाता है, टूट जाते हैं, because वो न्यू कंस्ट्रक्ट हो रहे होते हैं, ठीक है। Earthquake under the ocean sometime generate, देखो बेटा सम, अगर कहीं अर्थक्वेक समुद्र के अंदर आ जाए तो वो क्या जनरेट करता है, सुनामी, ठीक है। सुनामी का मतलब होता है बेटा ह्यूज वेव, काफी पावरफुल वेव्स को बोलता है सुनामी, ठीक है। ये जापानीज वर्ड है। This wave are capable to causing consider destruction in the certain coastal area, और ऐसा वेव्स आ जाए तो बेटा ये कोस्टल एरिया के आसपास जितने भी चीज़ें उनको सबको खत्म कर देता है। फॉल्ट जोन कौन से होते हैं? The area directly above the boundary of two tectonic plates. देखो बेटा दो टेक्टोनिक प्लेट्स के ऊपर के एरिया को क्या बोलते हैं हम, फॉल्ट जोन और seismic zone. This area where to earthquake most likely occur, और ऐसे एरिया होते हैं जहां अर्थक्वेक सबसे ज्यादा आने के चांसेस होते हैं। सेक्सोनिक, um, seismic zones in India comprise western central Himalayas. यहाँ पे कहाँ है बेटा, वेस्टर्न सेंट्रल हिमालयस पार्ट में है, जम्मू कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, रन ऑफ कच्छ में, गुजरात में, अंडमान निकोबार आइसलैंड में ये सेस्मिक जोन पड़ते हैं, मतलब टेक्टोनिक प्लेट्स के जस्ट ऊपर वाला जोन, ठीक है। Earthquake, earthquake preparedness, advance warning. और देखो बेटा अर्थक्वेक आने से पहले का वार्निंग देना पॉसिबल नहीं है, because आज तक इतनी ऐसी मशीन नहीं बना पाए हैं कि अर्थक्वेक आने वाला और हमें पता लग जाए, ठीक है। With our present knowledge, the risk zone and the frequency at which earthquake occur, we can make long prediction in term of year. देखो बेटा अब ये नहीं पता लगा सकते कल अर्थक्वेक आने वाला है और हमें अपना चीज़ों को बचा के रखना है, because इतना पावरफुल या एडवांस टेक्नोलॉजी अभी तक आया नहीं। बट हम देखो अब मान लो कि एवरीडे कहीं ना कहीं अर्थक्वेक आता है, तो मतलब एक, एक, एक बेटा एसोसिएशन होती है, संस्था होती है जिनका काम क्या होता है, कहाँ अर्थक्वेक कब आ रहा है, कैसे आ रहा है, उनको अब मेजर करके रखना। फिर क्या करते हैं बेटा, डाटा को एनालिसिस करते हैं, उन, उन डाटा को देखते हैं कि कहाँ सबसे ज़्यादा अर्थक्वेक आ रहा है और कब कब आ रहा है। फिर हम प्रोडक्शन ये कर सकते हैं कि इस जगह, इस जगह पे अर्थक्वेक आ सकता है, बट जरूरी नहीं है कि वहाँ आएगा आएगा, हो सकता है जहाँ की हम प्रोडक्शन ना करें वहाँ पे अर्थक्वेक आ जाए, वो भी बहुत ज़्यादा पावरफुल आ जाए। Through we cannot avoid earthquake, we certainly reduce their impact taking the appropriate action. हाँ, हम इनको, हम इनसे बच सकते हैं, बट ये कब आएगा और कितना डेंजरस होगा या इनको रोका नहीं जा सकता। Since most damage in human life cause the collapse the building, we should, देखो बेटा ये क्या बोल रहे हैं कि ये सबसे ज़्यादा डैमेज करता है ह्यूमन लाइफ को, मेनली बिल्डिंग्स जा बिल्डिंग्स हो गए, रेलवे लाइन एक्सेट्रा को। तो ये क्या बोल रहे हैं कि हम ऐसे कानून बनाए या ऐसे लॉस बनाए कि बिल्डिंग ऐसे बनाया जाए कि अगर अर्थक्वेक भी आए जाए तो बिल्डिंग को कोई नुकसान ना हो।
ठीक है बेटा, उनमें कोई क्रैक्स ना आए। दूसरा है बिल्डिंग में भी highly earthquake prone area should be light weight material. देखो बेटा, अगर बिल्डिंग कहाँ बन रहा है, उन एरियाज में बन रहा है जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अर्थक्वेक आता है, तो वहाँ पे बिल्डिंग कैसे बने, लाइट मटेरियल, बिल्डिंग हल्के बनेंगे तो उनके गिरने के चांसेस कम होंगे। मेक श्योर that, जैसे कि बेटा जापान की बात करें, वहाँ बिल्डिंग किससे बनता है, लाइट मटेरियल से, लाइट मतलब हल्के मटेरियल से। Make sure that the all ceiling fans और air conditioner, cooler etcetera fix firmly, ठीक है बेटा। और नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं कि जितने भी सीलिंग फैंस हैं एक्सेट्रा, उनको इतने अच्छे से फिक्स किया जाए कि अगर अर्थक्वेक तेज भी आए तो वो नीचे ना गिरे और ना किसी को problem they. What to do during the earthquake, earthquake आए तो हमें क्या करना चाहिए। If you, अगर आप घर पे हो तो याद रखो बेटा, take cover under the heavy. अब देखो मान लो आप अर्थ घर पे हो, ठीक है, अर्थक्वेक आ गया तो आपके घर में अगर टेबल है तो टेबल के नीचे जाके छिप जाओ, सीधी सी बात है। अपने आंखें बंद कर लो, अपने, अपने आर्म्स को अपने अंदर कर लो अच्छे से, ठीक है, और टेबल देखना थोड़ा मजबूत हो, ठीक है। और दूसरे रूम में मत जाओ जब अर्थक्वेक आया हो। अगर आपके पास चांस है तो निकल जाओ बिल्डिंग से, अदरवाइज अगर नहीं निकल सकते, काफ़ी ऊपर रह रहे हो तो फिर कहीं छुप जाओ कहीं जाके, ठीक है। अपने किचन के गैस बंद कर दो, लाइट्स बंद कर दो, ठीक है। अपने सभी स्विचेस है उनको सबको बंद कर दो। If you are, अगर सिनेमा हॉल में हो, stay your seat and cover your head with the your arms, ठीक है। अगर आप सिनेमा हॉल्स में आपने कभी आपने देखा होगा ना प्लेन्स में जब वो इमरजेंसी लैंडिंग करते हैं तो वो कैसे करते हैं कि आप अपने दोनों पैरों के बीच में अपने सिर रखकर बैठ जाओ, उसी तरह बेटा बैठ जाओ, ठीक है। अगर जब आपको एग्जिट का मतलब कि मिले कि आप मतलब आपको जब आपको चांस मिले कि आप कि यहाँ से आप निकल सकते हो एग्जिट से, तो वहाँ से निकल जाओ। याद रखना बेटा, इस टाइम पे अर्थक्वेक के टाइम पे एक्सीलेटर यूज नहीं करना है, ठीक है। If you are the vehicle, अगर आप गाड़ी चला रहे हो तो अपने बाइक या कार जो भी चला रहा हो उसको बिल्कुल स्लो डाउन कर लो और किसी एरिया जहाँ पे साफ सुथरी आसपास कुछ ना हो वहाँ जाके गाड़ी रोक के खड़े हो जाओ, ठीक है। और कहीं याद रखना ब्रिजेस एक्सेट्रा फ्लाईओवर के आसपास मत खड़े होना। Most important thing remember, panic नहीं होना है, डरना नहीं है, ठीक है, ठीक ना बेटा पैनिक होना है ना डरना है, ठीक है। इस टाइम आप ट्राई करो कि अपनी जान भी बचाओ और अगर कुछ लोगों की बचा सकते हो उनकी बचाओ, बट बेटा दूसरों की जान बचाने के लिए पहले आपको अपनी जान बचाना पड़ेगा, ठीक है। और अपनी जान बचाने के लिए आपको चीज़ों का पता होना चाहिए, ठीक है। और याद रखना जब ऐसी चीज़ें होती है तो चांसेस होता है कि जब अगर आपके आसपास खंभा है या वायर्स है, जो बिजली वाली वायर्स है वो भी टूट के गिर सकता है, तो ट्राई करो कि इन सभी चीज़ों से बिल्कुल दूर होके खड़े हो जाओ, ठीक है, खाली मैदानों में चल जाओ, ठीक है।
Visit seismographic center since every citizen need to have a basic understanding. देखो बेटा, सभी लोगों को ज़रूरत है कि जितने भी लोग हैं उनको ज़रूरत है कि बेटा उनको पता होना चाहिए कि कैसे अर्थक्वेक आता है, अर्थक्वेक कितने ज़्यादा पावरफुल होता है, इससे कैसे बचना चाहिए। तो इससे बचने के लिए बेटा हम क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास टाइम हो तो आप क्या कर सकते हो, जैसे कि seismographic in school, Delhi public school R K Puram, New Delhi has already install seismography laboratory including the seismography. ठीक है बेटा, तो इसमें बस यही, इस पैरे में यही बताया गया कि हमें गवर्नमेंट को चाहिए कि जैसे कि कई सारे स्कूल्स हैं बेटा, उन्होंने ये वाले सिस्मोग्राफिक को अपने स्कूल्स में इंस्टॉल कराए हैं। इन फ्यूचर हो सकता है हमारे स्कूल में भी ये इंस्टॉल हो जाए। ठीक है बेटा, thank you for today. इसी के साथ आपकी अब ये चैप्टर फिनिश होता है। नेक्स्ट चैप्टर हमने शुरू करना है लाइट। मैं आपको चलो इंट्रोडक्शन दे देता हूँ चैप्टर का, अगले लेक्चर शुरू करेंगे। बेटा नेक्स्ट चैप्टर हमने शुरू करना है चैप्टर 16 लाइट। यह हमारा लास्ट चैप्टर है सिलेबस का भी, ठीक है, और इस ईयर का भी, ठीक है। इसमें हमने क्या पढ़ना है, source of light, reflection of light, image formation by plane mirror, dispersion, human eye and deflect and vision. Important question है, आ, आ जाता है 5 नंबर में, ठीक है। चलो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। When you enter a dark room, बेटा आपने देखा होगा कभी भी अगर आप डार्क रूम में एंटर करते हो, नथिंग can be seen, आप कुछ भी देख नहीं पाते हो। But soon your switch on, जैसे ही आप फिर जाके स्विच ऑन करते हो तो आप क्या देखते हो, सब कुछ आपको दिखना शुरू हो गया। ऐसा क्यों होता है? Light is a form of energy which help us to see thing around us. देखो बेटा इसके पीछे रीजन क्या है कि आपने क्या ऑन किया, लाइट। और लाइट क्या होता है, एक एनर्जी होता है जो हमें अपने आसपास की चीज़ों देखने में हेल्पफुल होता है। When the light fall an object, कभी भी लाइट अगर ऑब्जेक्ट पे फॉल होता है, it bounce back from the surface of object to all direction. इसका मतलब क्या है बेटा, मान लो ये ऑब्जेक्ट है, इसमें लाइट फॉल होती है तो ये सभी डायरेक्शन में क्या होती है वापस, ये सभी डायरेक्शन में क्या है वापस आती है। मतलब लाइट इधर से आई और इस पे जाके टकराई और यहाँ से टकरा के वापस सभी डायरेक्शन में वो वापस आने लग पड़ा। और अगर उसके डायरेक्शन में आप भी खड़े हो तो ये आपकी आँखों के अंदर भी जाएगा और आपको जो चीज़ देख रहे हो आपको वो चीज़ दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है। This now as, इसी चीज़ को बोलते हैं बेटा स्कैटरिंग ऑफ लाइट, मतलब एक लाइट किसी चीज़ पे जाकर टकरा के वापस आना, ठीक है। It, it is this second, it, it is this scattering of light that enables us to see, enables कि हमें इससे ये जो स्कैटरिंग ऑफ लाइट ही जो हमें होता है हेल्प करता है किसी भी चीज़ को देखने में, ठीक है, कि हमारे आसपास क्या है। Outdoors on the sunny day, sunny day का मतलब होता है बेटा जिस दिन सूरज अच्छे से निकला हो, ठीक है।
We can see thing by the light coming from the sun. At night, we use electric bulb, tube light, torch, candle, etc. to light up our surrounding to see properly. But uh, जो दिन में होता है वो जो जो दिन में होता है हम चीज़ें कैसे देखते हैं with the help of sun ठीक है? Object which emit light is called luminous object याद रखना बेटा वो ऑब्जेक्ट जो लाइट इमिट करते हैं उनको क्या बोलते हैं हम? ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट जो बेटा मैं अंडरलाइन कराता हूँ इनको अच्छे से कर लेना लर्न एग्ज़ाम में इनमें से क्वेश्चन आ जाते हैं और ये इंपॉर्टेंट भी होते हैं। आ जाते हैं बेटा मतलब ये नहीं होता कि ये आएँगे ही आएँगे, आ सकते हैं, ठीक है? चांसेस होता है इनके, जैसे ये वाला हो गया, ये वाला हो गया, ये वाला, जितने ब्लैक्स वर्ड दिखे ना उनको इंपॉर्टेंट समझ के पढ़ा करो। एग्ज़ाम्पल सन स्टार्स कैंडल्स ये सभी क्या है बेटा? ल्यूमिनस है, ठीक है बेटा? ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट्स है। और नेक्स्ट देखो बेटा नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट जो लाइट क्रिएट नहीं करते, जैसे the object we do not give out light कुछ ऑब्जेक्ट जो हमें लाइट देते हैं, उन्हें ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट करते हैं, और जो नहीं देते हैं लाइट उन्हें क्या बोलते हैं? नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट जैसे कि मून बुक्स टेबल्स एक्सेट्रा इनके अपने लाइट नहीं होते। और याद रखना बेटा, आप में से कई बच्चे को डाउट होगा, सर मून तो रात को चमकती है। बेटा वो with the help of sun चमकती है, सूरज उस पर फॉल करती है, फिर फिर वो वहाँ से लाइट रिफ्लेक्ट करती है, जो हमें दिखता है मून चमक रहा है। वैसे मून की कोई भी लाइट नहीं है। Non-luminous bodies, however, shine or become visible due to the reflection or scattering of light falling on the from any luminous object. मैंने जैसे बताया ना, कोई ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या करता है, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट जो लाइट फॉल करते हैं, जिनमें से लाइट निकलती है, वो क्या करता है, मून पे लाइट देती है और फिर मून पे से लाइट वो स्कैटर होके हमें दिखता है कि मून चमक रहा है, बट एक्चुअल में मून की वो लाइट अपनी नहीं होती, वो किसी और की होती है। When when the reflected light fall near by an object, such object can visible. और जब वो मतलब कि ल्यूमिनस लाइट किसी और लाइट पे पड़ती है तो वो हमें विजिबल होना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट क्या है बेटा, source of light. The object from which we get light, वो ऑब्जेक्ट जिससे हम लाइट लेते हैं। In other word the object जो, देखो बेटे, वो ऑब्जेक्ट जिनसे हम लाइट लेते हैं या जो लाइट इमिट करता है, इमिट मतलब जो लाइट छोड़ता है, उसे बोलते हैं सोर्स ऑफ लाइट। ठीक है बेटा, ये भी एक तरह का क्वेश्चन बन गया। ऑल ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, जितने भी ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है वो क्या करते हैं, लाइट इमिट करते हैं, और वो क्या है बेटा, सोर्स ऑफ लाइट है। सोर्स ऑफ लाइट दो तरह के होते हैं, नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट और एक artificial source of light. Natural source of light कौन से होते हैं बेटा, सन हो गया, स्टार्स हो गया, और क्या हुआ, फायर फ्लाइज हो गया। ये कौन सा natural source of light. Man made कौन से हो गए, जैसे आपके घर में ट्यूब है, टॉर्च है, कैंडल है, मोबाइल की लाइट है, ये क्या हो गया, man made source of light है। लाइट तो ये भी देता बट ये मैन मेड है। ठीक है, source of light which emit light and heat, उसे क्या बोलते हैं बेटा, सोर्स। वो सोर्स ऑफ लाइट जो लाइट भी वो सोर्स ऑफ लाइट बेटा जो लाइट भी दे और हीट भी दे, उसे बोलते हैं hot source of light. Source of light which emit only light, याद रखना बेटा, वो सोर्स ऑफ लाइट जो लाइट भी दे और हीट भी दे उनको बोलते हैं हॉट सोर्स ऑफ लाइट। और वो सोर्स ऑफ लाइट जो सिर्फ हमें क्या दे, लाइट दे, उसे बोलते हैं कोल्ड सोर्स ऑफ लाइट। बेटा इन चीजों को अच्छे से देख लो, इसमें से कई सारे क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है। Those body which emit light when heated are called, क्या बोल रहे हैं बेटा, दोस बॉडीज जो इमिट करता लाइट जब उसे हम हीट करते हैं उसे बोलते हैं इनकैंडेसेंट बॉडीज। और ऐसे बॉडीज जो होते हैं बेटा वो कौन से होते हैं, हॉट सोर्स ऑफ लाइट होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर से बेटा हम थोड़ा मैं आपको एक्टिविटी बताऊंगा, एक्टिविटी बताने के बाद फिर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट करेंगे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ठीक है। Thank you for today.